दोस्तों, आज हम आपके साथ कच्चे आलू और सूजी से dosa banane की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और टेस्टी लगते हैं। साथ में एक मज़ेदार सी चटनी की रेसिपी भी शेयर कर रहे हैं, जिन्हें आप झटपट व आसानी से ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर किसी भी टाइम बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ली है, बारीक या मोटी कोई सा भी ले सकते हैं। इनको हम मिक्सर जार में डाल देंगे। साथ में मैं इसमें दो टेबल स्पून मैदा डाल रही हूँ। इससे डोसे में बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है। इसकी जगह आप गेहूं का आटा या बेसन भी ले सकते हैं। और देखिए, इनको हमने एक मिनट तक पीस लिया है और इसका एक पाउडर बन गया है। अब इनको हम एक बॉल में निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज के कच्चे आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर ले ली है और इनको दो तीन बार पानी से अच्छे से धुल लिया है, जिससे आलूओं से स्टार्च निकल जाए। इनको हमने मिक्सर जार में डाल दी है। अब इसमें हम डाल रहे हैं दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आधा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच नमक। अब इनको हम बिना पानी डाले महीन पीस लेंगे। देखिए इस तरह से इनको हम सूजी वाले बॉल में डाल देंगे और साथ में हम इसमें डालेंगे दही। यहाँ पर मैंने आधा कप दही ली है। दही थोड़ी खट्टी थी तो मैंने आधा कप ली है। फ्रेश दही हो तो एक कप ले लीजिएगा और इनको अच्छे से मिला लीजिएगा। और दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए, इनको हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। आधा कप मैंने इसमें पानी डाला है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसका एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। और देखिए, दो से तीन मिनट फेंटने के बाद इसमें गुठली वगैरह कुछ भी नहीं है, तो इसे हम 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाए। तब तक हम एक बढ़िया सी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए जार में हम ले रहे हैं आधा कप फ्रेश नारियल। इसकी जगह नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं। एक चौथाई कप भुने चने डालेंगे, तीन हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक का, आधा छोटा चम्मच जीरा, दो चम्मच हम इसमें दही डाल रहे हैं। इससे चटनी का टेक्सचर स्मूथ आएगा। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक और दो से तीन चम्मच पानी डालकर हम इनको पीस लेंगे। वैसे आप बिना धनिया पत्ती के भी ये चटनी बना सकते हैं। धनिया पत्ती से चटनी का कलर अच्छा आ जाता है। और दोस्तों, नारियल चने की जगह भुने मूंगफली से भी आप ये चटनी बना सकते हैं।
अब चलिए इसमें हम तड़का लगा लेते हैं। तो इसके लिए तड़का पैन में मैंने एक टेबलस्पून तेल गरम कर ली है। इसमें मैंने आधा चम्मच राई डाली है। चटक जाने पर हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे और थोड़े से करी पत्ते। तड़का लगा लेंगे और ये लीजिए हमारी चटनी भी बनकर तैयार हो गई। ये चटनी डोसे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। अब चलिए 10 मिनट हो गए हैं, इधर सूजी भी अच्छे से फूल गई है और देखिए बैटर थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक डोसे के घोल जितना गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। और देखिए इसमें लगभग आधा कप पानी और लगा है और इस तरह का मैंने घोल बनाकर तैयार कर लिया है। अब आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे, जिसे मीठा सोडा भी बोलते हैं। एक चम्मच इसके ऊपर पानी डालेंगे और इनको दो मिनट तक बढ़िया से फेंट लेंगे। और दो मिनट बाद एकदम फ्लफी instant dosa batter बनकर तैयार हो गया है। अब चलिए dosa बना लेते हैं। तो इसके लिए तवे को मैंने गरम कर ली है। इसके ऊपर एक से दो बूंद तेल डालेंगे और इसे फैला लेंगे। इस टाइम गैस का फ्लेम हाई रखिएगा, क्योंकि तवे को हमें अच्छे से गर्म करना है और टिश्यू पेपर या प्याज से पोंछ लीजिएगा। अब तवे के ऊपर पानी स्प्रेड करेंगे और इसे कपड़े से पोंछ लेंगे। इससे तवे का टेम्परेचर कम हो जाता है और दोस्तों dosa हमारा एकदम क्रिस्पी और परफेक्ट बनता है। तो एक कलछी बैटर मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। अब हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। और दोस्तों इनको फैलाते समय गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा और मीडियम फ्लेम पर ही इनको सेकिएगा। और देखिए इनके ऊपर कितनी अच्छी जालियां पड़ गई हैं और ये ऊपर से थोड़ी ड्राई हो गए हैं, तो इनके ऊपर हम हल्का सा तेल लगा लेंगे। इससे तेल जाली के अंदर चला जाता है, dosa क्रिस्पी भी बनता है और तवे से आसानी से निकल जाता है। तवा बड़ा है तो हम इसे घुमाकर सेक ले रहे हैं, जिससे कि ये सभी तरफ से अच्छे से सिक जाए। इस तरह से दोस्तों हमें इनको तब तक सेकना है जब तक कि ये ऊपर से हल्के गोल्डन ब्राउन कलर के ना हो जाएं। और देखिए इनमें कितनी अच्छी जालियां आ गई हैं और ये तवे को अपने आप छोड़ दिए हैं, ये बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं। तो थोड़ी देर हम इनको और सेक लेते हैं। और देखिए इनको सेकने में चार से पाँच मिनट का समय लगा है। ऊपर से ये ब्राउन दिखने लगे हैं, तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आलू के स्टार्च से इनमें बहुत अच्छा सा कलर आ जाता है और ये एकदम क्रिस्पी बनते हैं। अब चलिए एक dosa मैं और बनाकर दिखा रही हूँ। तो दूसरा dosa बनाने से पहले तवे को अच्छे से गर्म कर लीजिएगा, इसके ऊपर पानी डालिएगा, तेल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और इसे कपड़े से अच्छे से पोंछ लीजिएगा। अब इसके ऊपर बैटर डालकर फैला लीजिएगा। फैलाने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और ऊपर से ड्राई हो जाने पर हल्का सा तेल लगाना है।
और जब ये ऊपर से ब्राउन दिखने लगे तो इनको हमें निकाल लेना है। ये सूजी और आलू का dosa बनाना बहुत ही आसान है। आप इनको लोहे की तवे पर भी बना सकते हैं, ये बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं। बस तवे को प्याज से अच्छे से पोंछ लीजिएगा और नमक वाले पानी का इस्तेमाल कीजिएगा। Dosa आपका चिपकेगा नहीं और एकदम क्रिस्पी करारा बनेगा। ना कुछ भिगोने का झंझट है, ना घंटों फर्मेंट करने का। इंस्टेंट घर में रखे सामान से ही ये dosa बहुत आसानी से बन जाता है। और दोस्तों, अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो बिना आलू के भी सेम प्रोसेस से आप ये dosa बना सकते हैं। ये दाल चावल के डोसे जैसे ही टेस्टी लगते हैं और बिना मसाले के सिर्फ चटनी से भी आप इसे खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।